हे दिस्तों मैं आपका टॉप रिपोर्टर में स्वागत करता हूँ आज हम बात करने वाले हैं उन सभी स्टूडिन्ट के लिए जो एम्स में एड्मिशन लेना चाहते हैं तो यहाँ पर वेबसाइट पर एक नया नोटिफिकेशन आया है ओपिन कांसलिंग के बारे में पर नाम आएगा उन्हें एड्मिशन दिया जाएगा यहाँ पर कोई रिप्टरिक्शन नहीं है कि सर्फ 2000 रिंग वाले ही एपले कर सकते हैं आप सभी रिंग वाले एपलाई कर सकते हैं और जितने भी लोग एपलाई करते हैं उसमें जो सबसे उपर होता है उसे ही एड्मिशन दिया जाएगा जैसा कि आप यहाँ देख सकते हैं सबसे पहले अगर आप पार्टिस्पेट करना चाहते हैं तो आपको रिप्टरिशन कराना पड़ेगा तो रिप्टरिशन जो है वो है 10 अगस्ट 2018 से 16 अगस्ट 2018 के बीच यानि आपको 16 अगस्ट 2018 से पहले ही registration करवाना होगा फिर seat का जो vacancy है वो public होगा 20 अगस्ट को फिर counselling होने वाला है 21 अगस्ट 2018 से जो की continue होगा 22 अगस्ट 2018 को फिर यहाँ पर और थोड़ा detail दिये गया है place of open round of seat allocation यानि अगर आप यहाँ पर participate करना चाहते हैं आपको कहां जाना पड़ेगा आपको जाना पड़ेगा जवाहर लाल auditorium AIIMS New Delhi तो आपको New Delhi जाना पड़ेगा अगर आप यहाँ counselling जो है उसमें participate करना चाहते हैं तो यहाँ पर देख लीजिए कि registration for open round and seat allocation is mandatory यानि आप participate करना चाहते हैं तो registration compulsory है आपको पहले registration करवा लेना है और फिर आपको दिल ली जाना है तो यह वीडियो आप सभी student के लिए हैं जो AIIMS में admission लेना चाहते हैं जिनको अभी तक AIIMS में admission नहीं मिला था आप वहाँ पर अपना registration करा लेजे और participate करिए यह वीडियो कैसे लगा हमें नीचे comment कर बता सकते हैं साथ ही यह वीडियो आप अपने दोस के साथ भी share कर सकते हैं ताकि आपके साथ वो भी update रहे हमारे चैनल टॉप reporter को subscribe करना ना भोले साथ ही notification के लिए bell icon दबा दे ताकि ऐसे ही वीडियो आप तक पहुंसते रहें धन्यवाद